वित्त मंत्री Nirmala Sivaraman ने साल 2023-24 का budget पेश किया है और सैंतालीस के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि राष्ट्रपति और वित्त मंत्री दोनों महिलाएं हैं और हमारे साथ एक महिला सांसद Navneet Rana जी हैं। नवनीत जी, किस तरह से इस budget को आप महिलाओं के नज़रिए से देखती हैं?
जब भी हम अंदर बैठती हूँ, एज ए मैं पर्सनली, मैं एक साधारण महिला करके मैं अंदर बैठती हूँ और उसी दृष्टिकोण से देखती हूँ कि जब हम लोगों में जाते हैं तो लोगों की जो सोच है, लोगों को क्या अपेक्षित है, उसी दृष्टिकोण से मैंने अंदर देखा है। पर जो एक्सपेक्टेड नहीं था उससे भी कई ज़्यादा अच्छा budget अंदर पार्लियामेंट में दिया गया है और महिला प्रेसिडेंट, महिला वित्त मंत्री और हम महिला, हमारी जो दृष्टिकोण और एक्सपेक्टेशन थी उससे कहीं ज़्यादा अच्छा budget दिया गया है। आवास जिनके लिए आवास की योजना अभी तक जो लागू है, अभी भी जिनके पास आवास नहीं, उनके लिए प्राइम मिनिस्टर जी के आवास के माध्यम से वो योजना को और इम्प्लीमेशन दिया गया है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को सपोर्ट करने के लिए, स्टार्टअप को और मजबूत करने के लिए, जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ और उपलब्ध कराने के लिए, हमारे बच्चों को और उनके हाथ मजबूत हों उसके लिए ये budget है। और मिडिल क्लास फैमिलीज़ को जिनको पाँच लाख तक बेनिफिट था टैक्स में, आज वो बढ़कर सात लाख हो गया है। तो मुझे लगता है उनके टैक्स में तीन, दो से तीन महीने का जो सैलरी उनके सिर्फ टैक्सेस में जाते थे पाँच लाख के अबव में, वो आज उनके प्रत्येक परिवार को, प्रत्येक व्यक्ति को उसका बेनिफिट होगा, उसका लाभ होगा। मिलेट्स, अन्ना मिलेट्स करके जो योजना पहले जवारी भाकरी ये सब खिलाई जाती थी, बोलते गरीब हैं तो वो खाएंगे, पर आज सभी उसको प्रेफर कर रहे हैं। उसे एनकरेजमेंट करने के लिए और फार्मर्स जो इसकी बुआई करते हैं उनको मजबूत करने के लिए, उनको विश्वास दिलाने के लिए कि आपके साथ सरकार है और इसे बढ़ोतरी मिलेगी, मतलब फार्मर्स को डायरेक्टली इनडायरेक्टली बढ़ोतरी मिलेगी। तो मुझे लगता है ये ऑल ओवर budget अगर आप देखेंगे महिलाओं के दृष्टिकोण से तो ये जितना अच्छा कर सकते थे उससे कहीं ज़्यादा अच्छा किया है।
और कृषि के लिहाज से अगर मैं जानना चाहूँ, budget पे काफ़ी फोकस किया है कृषि को लेकर, इनोवेशन टेक्नोलॉजी की बात की गई, ऑर्गेनिक खेती की बात की गई।
मैं आपको इतना ज़रूर बता सकती हूँ, जो ऑनलाइन, जब हम हमारे यहाँ पे रीत ही नहीं थी कि ऑनलाइन पैसे कार्ड में स्वाइप करके कार्ड पैसे दिए जाए, तब वो मोदी जी ने हमारे देश को सिखाया। और आज मेजॉरिटी अगर आप देखेंगे तो ऑनलाइन पेमेंट्स जो हम कर रहे हैं वो ऑनलाइन जा रहा है, तो डायरेक्ट फ़ायदा वो देश के लोगों को हो रहा है। जब सरकार को उसका बेनिफिट मिलता है, that means कि वो देश को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और आने वाले समय में नई सोच रखने वाला अगर कोई इस पार्लियामेंट में एज ए प्राइम मिनिस्टर आए हैं तो वो नई सोच को चालना देने वाले हमारे प्राइम मिनिस्टर जी हैं। तो मुझे लगता है फार्मिंग में भी जो वेबसाइट उन्होंने लॉन्च करने का कहा है कि उसके माध्यम से हम अपने क्षेत्र की आ, खेतों में नई चीज़ें कैसी लाई जाएं, उस पर किस तरीके से काम किया जाए, वो सब चीज़ लाने के लिए मुझे लगता है विजन बहुत क्लियर होना चाहिए। ग्राउंड पे रहने वाला व्यक्ति वो कर सकते हैं और वो सिर्फ हमारे प्राइम मिनिस्टर जी कर सकते हैं। और जो बजट एक्सपेक्टेड था उससे कहीं बेहतर ये बजट पेश किया गया। विरोधक कुछ भी कहें, विरोधकों को एटलीस्ट दिखा तो सही बजट आया है। उनके कार्यकाल में तो बजट ही नहीं दिखता था सर, सिर्फ उनके कई ठराविक लोग दिखते थे। Thank you.
तो Navneet Rana जी, आप निर्दलीय सांसद हैं महाराष्ट्र से, आपका कहना था कि महिलाओं के लिहाज से बात हो, चाहे कृषि के लिहाज से या फिर मध्यम वर्ग के लिहाज से, ये बजट सभी के लिए कुछ ना कुछ लेकर आया है।